बस इतना ही डॉक्यूमेंट लेकर जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं Bihar Paramedical First round का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है, तो ऐसे में बच्चे के पास पूरा डॉक्यूमेंट नहीं होने के कारण दो दो दिन वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ रहा है। तो ऐसे में हम आपके लिए एक लिस्ट लेकर आए हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है, जिससे कि आपका वेरिफिकेशन एक दिन में हो जाए, दोबारा परेशान होने की ज़रूरत ना पड़े। तो आप सब इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो इस वीडियो में हम दोनों बच्चों को कवर करेंगे जिनका फर्स्ट राउंड में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और जिनका सेकेंड राउंड में कॉलेज अलॉट होगा और सेकेंड राउंड में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो आप दोनों बच्चों इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पर हम साफ साफ लिख दिए हैं first and second round document verification. देखिए यहाँ पर फर्स्ट में लिखे हैं फर्स्ट या फिर second round seat allotment letter. अगर आपको फर्स्ट राउंड में मिलता है तो आपको first round seat allotment letter लेकर जाना है, जो कि तीन फोटो कॉपी आपको लेकर जाना है। अगर आपको सेकेंड में मिलता है तो सेकेंड राउंड वाले आपको अलॉटमेंट लेटर लेकर जाना है। फिर देखिए सेकेंड में लिखे हैं रैंक कार्ड, यानी आपका जो है रैंक कार्ड जो भी है उसका जो है दो फोटो कॉपी लेकर जाना है। देखिए किसी किसी कॉलेज में एक एक सेट ही लग रहा है फोटो कॉपी का और किसी किसी कॉलेज में दो दो सेट लग रहा है। तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि दो दो कॉपी आपको लेकर जाना है। अगर आपसे वेरिफिकेशन के समय एक एक कॉपी लिया जाता है तो फिर जब आप अपने कॉलेज जाएंगे तो उस समय भी आपसे जो है एक एक कॉपी लिया जाएगा। अगर आपसे यहाँ पर ही दो दो कॉपी ले लिया जाता है तो फिर आपको वहाँ पर नहीं लगेगा। तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि सभी डॉक्यूमेंट को आपको दो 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 कॉपी लेकर जाना है। जो जो नंबर लिखे हैं उतना आपको लेकर जाइए, आपका कोई परेशानी नहीं होगा। तो देखिए थर्ड नंबर में हम लिखे हैं admit card of D C E C, यानी जो भी आपका पैरामेडिकल है, पी एम है या फिर पी एम एम है, तो उनका आपको एडमिट कार्ड का दो फोटो कॉपी आपको लेकर जाना है। एक जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड होगा जिसमें आप एग्जाम दिए होंगे तो उसमें साइन किया हुआ रहेगा, तो आपको ओरिजिनल जो है एडमिट कार्ड आपके पास जरूर होना चाहिए, वो भी आप लेकर जाएंगे और उसका एक फोटो कॉपी। देखिए फोर नंबर में लिखे हैं काउंसलिंग स्लिप। तो देखिए ये कोई कोई कॉलेज में ले रहा है, कोई कोई कॉलेज में नहीं ले रहा है। यानी जब आप काउंसलिंग किए थे, जो कॉलेज आप सेलेक्ट किए थे उनका जो है एक आपको फोटो कॉपी ले लीजिएगा, ये लगेगा नहीं भी लगेगा। देखिए फाइव नंबर में part A part B form का जो है एक कॉपी आपको लेकर जाना है। तो ये आप समझते होंगे part A part B form, जब फॉर्म आप लोग भरे होंगे फर्स्ट में ही तो आपको साइबर कैफे वाले part A part B form दिया होगा। इस पर कैसे इसको भरना है हम वीडियो बना चुके हैं। फिर check and check slip and biometric जो है इसका आपको दो कॉपी लेकर जाना है। इसमें जो है पाँच पेज का एक सेट बनता है, तो पाँच पाँच पेज का आपको दो सेट आपको बनाकर जाना है। फिर देखिए यहाँ पर सेवन नंबर में आधार कार्ड, आधार कार्ड का आपका दो फोटोकॉपी लेकर जाना है। अब आ जाता है मैट्रिक का डॉक्यूमेंट। तो देखिए मैट्रिक का डॉक्यूमेंट आपको आठ नंबर में हम लिखे हैं। तो देखिए यहाँ पर एडमिट कार्ड का आपका दो कॉपी लेकर जाना है, मार्कशीट का दो कॉपी लेकर जाना है, पासिंग सर्टिफिकेट का दो कॉपी लेकर जाना है और ये प्रोविजनल एंड माइग्रेशन। तो देखिए माइग्रेशन उनके लिए लेकर जाना है जो पीएमएम वाले स्टूडेंट है, तो इनको ये यहाँ पर जो है माइग्रेशन लगेगा, अदरवाइज जो पीएम वाले स्टूडेंट हैं उनको सिर्फ प्रोविजनल लगेगा। और एसएलसी और सीएलसी भी सिर्फ पीएमएम वाले को लगेगा, पीएम वाले का एसएलसी और सीएलसी लगेगा, इंटर वाले का, माने इंटर का आपको लगेगा। जो पीएम वाले स्टूडेंट है जिनको एएनएम जीएनएम मिलता है उनको जो है इंटर का आपका जो है सीएलसी, जिसको आप लोग जो है स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट बोलते हैं या फिर कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट इसको बोलते हैं। फिर देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर में कैरेक्टर सर्टिफिकेट, तो ये भी जो है पीएमएम वाले को लगेगा, पीएम वाले को नहीं लगेगा। तो पीएम वाले पीएम वाले यानी इंटर लेवल वाले जो एएनएम जीएनएम मिलता है उनको सिर्फ एडमिट कार्ड लगेगा, मार्कशीट लगेगा और पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा और एक आप लोग प्रोविजनल लेकर जाएंगे, तो इतना ही आपको लगेगा। बाकी जो पीएमएम वाले हैं यानी मैट्रिक लेवल वाले हैं तो उनको ये पूरे डॉक्यूमेंट लेकर जाना है। अब अब हम बात करेंगे इंटर का आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए। तो देखिए जो पीएम वाले हैं आप आप सबके लिए जो है ये लगेगा, और मैट्रिक वाले तो आपको जो जो लगेगा बता ही दिए हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड लगेगा, मार्कशीट लगेगा इंटर का, फिर पासिंग सर्टिफिकेट लगेगा, फिर प्रोविजनल एंड माइग्रेशन यहाँ पर आपका लगेगा, फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी आपका लगेगा, और एसएलसी या फिर सीएलसी या फिर अगर आप कहीं बीए बीए बीएससी में एडमिशन लिए हैं तो आपको टीसी जो देता है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट वो आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर टेंथ नंबर में caste certificate and residential certificate का दो दो कॉपी, जो जो हम दो दो कॉपी लिखे हैं वो आपको दो दो कॉपी लेकर जाना है। फिर आपको फिर आपका जो है वेरिफिकेशन तुरंत होगा, कोई परेशानी नहीं होगा। देखिए यहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट नहीं लिखे तो इनकम सर्टिफिकेट नहीं लग रहा है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप लोग लेकर जाइएगा। फिर देखिए एलेवंथ नंबर में हम लिखे हैं फ़ोटो, तो फोटो देखिए जो ऑफिशियल साइट है उसमें सिर्फ छः ही फ़ोटो लग रहा है, तो छः फ़ोटो आपको नहीं लेकर जाना है, आपका तो तीन फ़ोटो अलॉटमेंट लेटर में ही लग जाएगा और दो आपको पार्ट ए पार्ट बी में लग जाता है, और एक फॉर्म स्कूल के जो कॉलेज जहाँ वेरिफिकेशन होगा वहाँ लगता है। तो छः फ़ोटो तो आपको सट ही जाएगा, तो छः आपको एक्स्ट्रा लेकर जाना है, तो बारह आप फ़ोटो लेकर जाइएगा। फिर देखिए यहाँ पर नोट में हम हम लिखे हैं कोई कोई जो है कॉलेज में आपका गैप गैप सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, तो गैप सर्टिफिकेट क्या होता है, देखिए अगर आप इंटर दो हज़ार अठारह में पास किए हैं, दो हज़ार उन्नीस में पास किए हैं और अभी जो है आप पीएम में एडमिशन जैसे कि एएनएम जीएनएम में आप एडमिशन ले रहे हैं दो हज़ार तेईस में, तो आपसे पूछा जाएगा कि ये जो है तीन चार पाँच साल में आप जो है क्या किए हैं। अगर आप कुछ नहीं किए हैं तो यही आपको प्रूफ कराना है गैप सर्टिफिकेट में। तो अगर आप गैप सर्टिफिकेट आपसे मांगा जाता है तो आप हमें कमेंट करिएगा कि कैसे क्या बनेगा, तो हम आपको बता देंगे। फिर देखिए सेकेंड में नोट लिखे हैं सभी सर्टिफिकेट का ओरिजिनल भी आपका लगेगा, तो यानी जो मैट्रिक इंटर का जो भी आप जमा करेंगे तो इसका जो है ओरिजिनल भी आपको लेकर जाना है, ओरिजिनल भी आपसे लगेगा। तो आशा करते हैं हम आपको पूरी डॉक्यूमेंट बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझाए हैं। अगर फिर भी आपका कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम आपका ज़रूर हम हम, हम आपका जवाब ज़रूर देंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप में से जो भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर लीजिए, यहाँ पर आपको ऐसा ही बेहतरीन वीडियो मिलते रहेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।